Hello friend, स्वागत है आप सबको मेरे चैनल पे। तो आज मैं nematode के बारे में बात करूंगी। तो पौधे में बहुत ही ज़्यादा खतरनाक बीमारी अगर कोई है तो nematode है। nematode बहुत ही ज़्यादा भयानक बीमारी है पौधों के लिए। और इसमें देखिए एक गांठ पड़ता है जड़ में, और इसी जो गांठ है इसी में पिल्लू टाइप का एक होता है फ्रेंड्स, जैसे पत्ता गोभी में आता है थ्रेड बॉम्ब, जो कि आपको दिखता नहीं है, एकदम धागा जैसा रहता है, नहीं दिखता है। उसी तरह से इसमें भी रहता है nematode वाला जो कीड़ा होता है, पिल्लू होता है, वो होता है, इसमें रहता है इस गिठा में। और ये क्या करता है, जितना भी इसमें पोषक तत्व जो है पौधा में जो हम लोग खाद देते हैं या फिर मिट्टी में किचन वेस्ट डालते हैं, वो सभी कुछ चट कर जाता है और पौधा को बीमारी लग जाता है, पौधा सूख जाता है। तो हम लोग को पता भी नहीं चलता है कि पौधा क्यों मर रहा है। और हम लोग सोचते हैं कि पौधा में अच्छा सा खाद दे रहे हैं, पानी दे रहे हैं, फिर भी पौधा क्यों सूख गया, क्यों ख़राब हो गया। तो मैं दिखाती हूँ कि पौधा कैसे सड़ जाता है और क्यों लगता है, ये भी मैं बताऊंगी। तो ये देखिए, मैं आप लोग को वीडियो शूट करके इसलिए दिखा रही हूँ फ्रेंड्स, क्योंकि हमारे टेरिस पे nematode आ गया है। तो एक बार अगर ये बीमारी आ जाए तो हर पौधे में लग जाता है ये बीमारी। तो जिस मिट्टी में अगर आप पौधा लगाए हुए हैं और भी, तो उसमें लग जाता है आराम से। तो इसका एक ही उपाय मैं करती हूँ, वो भी मैं बताऊँगी। तो सबसे पहले मैं यही दिखाती हूँ फ्रेंड्स, आप लोग गौर से देखिए, ये nematode है, गांठ जैसा पड़ता है। और ये देखिए क्या करता है, मैं दिखाती हूँ। देखिए आप खुद ही देखिए, ये जड़ ख़त्म हो गया, गल गया, ख़राब हो गया। तो इसे छुटकारा पाने का एक ही उपाय मैं करती हूँ, केमिकल तो देती नहीं हूँ मार्केट से। मैं क्या करती हूँ, पौधा ही उखाड़ के फेंक देती हूँ और मिट्टी को अच्छी तरह से धूप में सुखा लेती हूँ, ताकि इसमें जितना भी ख़राब बीमारी हो, बैक्टीरिया हो, ख़राब कुछ बैक्टीरिया होता है जो हमारे पौधों के लिए फ़ायदेमंद होता है और जो किचन वेस्ट हम डालते हैं उसे डिकम्पोस्ट कर देता है खा के। लेकिन कुछ कीड़ा ऐसा होता है, बैक्टीरिया ऐसा होता है जो हमारे पौधों के लिए ख़राब होता है। जैसे हमारे पेट में बहुत सारे कीड़े हैं तो कुछ कीड़े होना ज़रूरी है, खाना पचता है, और एकदम नहीं रहेगा तो खाना नहीं पचेगा हमारे पेट में, तो और ज़्यादा हो जाने पे बीमारी हो जाता है। उसी तरह से सब कुछ हम इंसानों जैसा पौधों में भी है फ्रेंड्स। तो कुछ बैक्टीरिया ऐसा है जो पौधों के लिए फ़ायदेमंद है, कुछ बैक्टीरिया ऐसा है जो पौधों के लिए फ़ायदेमंद नहीं है। तो इसीलिए मिट्टी को धूप में हमेशा, कोई भी पौधा लगाने से पहले मिट्टी को हमेशा धूप में अच्छी तरह से सुखा लीजिए। जितना भी ख़राब बैक्टीरिया वगैरह हो सभी कुछ ख़त्म हो जाए, मर जाए, और तब मैं लगाती हूँ मिट्टी में। तो इससे मैं छुटकारा कैसे पाती हूँ वो मैं बताती हूँ।
तो हम लोग इसे जटाधारी के फूल का पौधा बोलते हैं और जो छठी मैया को चढ़ाया जाता है छठ में, उसे जटाधारी का फूल का पौधा बोलते हैं, फूल बोलते हैं और कुछ लोग मुर्गा फूल भी बोलते हैं। तो आप लोग क्या बोलते हैं कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो मैं क्या की हूँ, देखिए हमारे यहाँ तो बहुत दुख का कारण है, बहुत ही अच्छा पौधा था। देखिए इसका स्टेम कितना मोटा है, कितना अच्छा है और ये कम से कम आठ महीना नौ महीना आराम से करीब करीब साल भर ही चल जाता है हमारे यहाँ पौधा, कभी भी ख़राब नहीं होता है। लेकिन क्या करें, बहुत दुख का बात है कि nematode हमारे टेरिस पे आ गया है। तो हम गार्डनर को फ्रेंड्स बहुत सारे मुसीबत का सामना करना पड़ता है, ऐसे ही नहीं गार्डनिंग होती है। तो मुसीबत भी आती है, दुख भी आती है, जैसे दुख के साथ सुख आती है, सुख के साथ दुख आती है, उसी तरह से हर मुसीबत भी आती है टेरिस पे गार्डनिंग करते हैं तो। तो इसे मैं क्या की हूँ, इसे मैं तोड़ दी हूँ। ये देखिए, ये अभी जड़ उतना ख़राब नहीं हुआ है अंदर तक, लेकिन कितना सारा गांठ है, ये कीड़ा है। इसे मैं हटा दूँगी बहुत दूर अपने पौधों से, नहीं तो इसमें से कीड़ा दिखेगा भी नहीं और दूसरे पौधों में लग जाएगा। तो इसे मैं क्या की हूँ, तोड़ दी हूँ और तोड़ के मैं लगा दी हूँ दूसरे जगह। मैं दिखाती हूँ कहाँ लगाई हूँ। तो nematode क्यों लगता है? जब ओवर वाटरिंग करते हैं हम लोग, हद से ज़्यादा पानी देते हैं तब nematode लगता है। तो ज़्यादा पानी नहीं देना चाहिए। पानी तो मैं ज़्यादा नहीं दी हूँ, बरसात हो रही है, पानी ज़्यादा पड़ रही है, इसलिए ये हो गया होगा। तो ज़्यादा पानी नहीं देना चाहिए किसी चीज़ में। अगर nematode लग जाए एक बार तो आप इसे क्या कीजिए, हटा दीजिए। तोड़ के मैं इसी तरह से हटाई हूँ, और न तो पेड़ ही पूरा ख़राब हो गया हो तो पेड़ ही हटा दीजिए। अगर बेल वाली पौधा हो तो बेल ही हटा दीजिए, और नहीं तो आप चाहें फ्रेंड्स तो अपने गार्डन में केमिकल भी दे सकते हैं। तो बहुत सारा दवाई आ चुका है मार्केट में इसका, तो आप लोग चाहें तो केमिकल वाला कोई दवाई भी दे सकते हैं। मैं तो नहीं देती हूँ, मैं इसी तरह से पहले हटा देती हूँ पौधा ही और मिट्टी को अच्छे से सुखा के अगला बार लगाती हूँ तो nematode नहीं लगता है। और एक चीज़ मैं और बता रही हूँ फ्रेंड्स, मुझे जानकारी है इसलिए मैं बता रही हूँ, क्योंकि मैं ऐसा करती हूँ। अभी हमारे टेरिस पे वो पौधा नहीं है, तो आप क्या कीजिए, अगर मिट्टी में एक बार nematode lag gya हो तो गेंदे का फूल, गेंदे का फूल तो आप लोग जानते हैं, जैसे मेरी गोल्ड हो कहते हैं कुछ लोग गेंदे के फूल को, वो पौधा लगा दीजिए, कभी भी nematode नहीं लगेगा। तो मैं क्या करती हूँ, कोई भी बेल वाला सब्जी लगाती हूँ या पौधा लगाती हूँ, अगर किसी में nematode lag gya हो तो गेंदे का एक पौधा ज़रूर लगाती हूँ उसमें, तो nematode नहीं लगता है, कोई कीड़ा वगैरह नहीं लगता है। तो सबसे अच्छा उपाय है, मैं वही करती हूँ। और मिट्टी को धूप में अच्छे से सुखा देती हूँ और पौधा ही कबाड़ के फेंक देती हूँ nematode अगर लग जाता है तो। तो मैं दिखा देती हूँ अब कि कहाँ पे लगाई हूँ इसका कटिंग, ये भी दिखा देती हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, ये देखिए मैं यहाँ लगाई हूँ। तो ये लकड़ी का बॉक्स है, लकड़ी के बॉक्स में लगाई हूँ हल्दी का पौधा। तो हल्दी लगाई हूँ, हल्दी का पौधा नहीं, हल्दी लगाई हूँ। और हल्दी इतना बड़ा हो गया है, इसी में साइड में लगा दी हूँ। तो हल्दी भी एक टर्मरिक जो होता है वो भी बहुत ही अच्छा, बीमारी से बचने का उपाय है। तो मैं इसी में लगा दी हूँ इसे, देखिए कटिंग इसी में लगा दी हूँ। एक यहाँ लगाई हूँ, देख लिए फ्रेंड्स, एक यहाँ लगाई हूँ और एक यहाँ लगाई हूँ। तो दोनों कोना में लगा दी हूँ, एक यहाँ लगाई हूँ, एक यहाँ लगाई हूँ। और हल्दी के पौधा में ही देखिए, ये पेठा वाला पौधा है, यानी कि भतुआ का, हम लोग भतुआ बोलते हैं यहाँ। तो हल्दी वाला पौधा में देखिए, मैं तीन पौधा लगाई हूँ, चार पौधा है, सॉरी। इसलिए मैं लगाई हूँ, अगर एक आँख भी बच गया तो अच्छा है अच्छा से भतुआ होगा। और ये बॉक्स भी बड़ा है और इसमें हल्दी लगा हुआ है तो कोई भी बीमारी मिट्टी में नहीं लगेगा, इसीलिए मैं इसमें लगा दी हूँ। तो ये देखिए, इसमें भी नहीं, इसमें फूल नहीं आ रहा है, इसमें लेकिन आ रहा है। ये देखिए कितना सुंदर फूल खिलता है और ये छठी मैया को बहुत ही ज़्यादा प्रिय है, छठी मैया को चढ़ाया जाता है ये फूल। देखिए यहाँ भी लगा हुआ है, ये ग्रो बैग है, इसमें भी मैं लगाई नहीं थी, खुद ही हो गया है जहाँ तहाँ, ये अपने आप ही हो जाता है। एक बार अगर आप लगा दीजिए अपने टेरिस पे तो खुद ही ये हो जाता है, क्योंकि ये बीज मेच्योर होके गिरता है मिट्टी में और जब इसका सीज़न आता है अगला नेक्स्ट सीज़न में खुद ही अपने आप ही हो जाता है। तो आप चाहें तो अच्छी जगह ट्रांसफ़र कर सकते हैं पौधे को, नहीं तो जिसमें है उसी में छोड़ दीजिए। तो ये देखिए इसमें भी अच्छा खासा फूल आ गया है, कितना सुंदर लग रहा है। और ये भी है ग्रो बैग में ही, ग्रो बैग में देखिए यहाँ है और ये है गमला में देखिए। तो इधर से मैं दिखा रही हूँ, ये कड़ी पत्ता का पौधा, इसे मैं बीज से लगाई हूँ। मैं बताऊंगी अगली वीडियो में कैसे बीज से लगाई हूँ कड़ी पत्ता का पौधा। उसमें देखिए एक पौधा हो गया है, मैं इधर ले आती हूँ। मैं लगाई नहीं हूँ, इसी में तीन चार पौधा था, मैं सभी को कबाड़ के फेंक दी, क्योंकि कड़ी पत्ता ठीक से मेच्योर नहीं हो पाता, बड़ा नहीं हो पाता, ख़त्म हो जाता ये, इसीलिए मैं सभी को हटा दी हूँ और एक छोड़ दी थी तो इतना बड़ा हो गया, इसमें अच्छा खासा फूल आ गया है। तो कितना सुंदर लग रहा है मुर्गा फूल का पौधा, ये पौधा और फूल दोनों। और मैं दिखाती हूँ कुछ कुछ अपने आप ही हो रहा है। देखिए ये छोटा सा है, ये खुद ही अपने आप ही होता है, हम इसे लगाते नहीं हैं। और कई जगह हो गया होगा। देखिए ये बैगन का पौधा है, इसमें धतूरा का पौधा हो रहा है। तो धतूरा भी हमारे यहाँ भर भर के टोकरी से पौधा होता है, इसलिए होता है क्योंकि उसका बीज गिरता है मेच्योर होके और अपने आप ही पौधा होता है धतूरा का, मुर्गा फूल का। तो आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगा हो फ्रेंड्स, मुर्गा फूल के पौधे के बारे में जानकारी, तो मेरे वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। मुझे सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा फ्रेंड्स। तो मिलते हैं अगली और नई जानकारी के साथ। जैसे जैसे मेरे टेरिस पे जो जो होगा एक्सपीरियंस होगा मैं बताते जाऊंगी, आप लोग को दिखाते जाऊंगी। तो मिलते हैं अगली नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।